एवरीवन, जैसा कि हमने पिछले Episode में देखा था कि डीमन लॉर्ड ने वुकोंग को पूरा ही पूरा निगल लिया होता है। ये देख करके गोंजी पीछे से वुकोंग को चिल्ला रही होती है, मगर वुकोंग अब कहाँ ही उसकी सुनने वाला था, वो तो डीमन लॉर्ड के पेट में जा चुका था। अब आगे तो इस Episode में हमें दिखाया जाता है कि डीमन लॉर्ड वुकोंग को खा करके काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहा होता है। डीमन और स्केलेटन डीमन दोनों आ जाते हैं। स्केलेटन डीमन कहता है कि आखिर तुमने अकेले ही उसको क्यों खा लिया, मुझे भी उसे खा करके देखना था कि वो कितना लजीज है। मेहनत हमने की और फल तुम अकेले लेकर के चले गए। ये सुन करके गोंजी वहाँ पे और ज़्यादा रो रही होती है और वुकोंग को अभी भी पुकार रही होती है। गोंजी को इस तरीके से तड़पता हुआ देख करके डीमन लॉर्ड कहता है कि अपने गॉड को तुम और तेज़ी से चिल्लाओ। और तभी डीमन क्वीन आकर के गोंजी को उठा लेती है और कहती है कि डीमन लॉर्ड आखिर हम इसका क्या करें। तभी डीमन लॉर्ड कहता है कि तुम्हारी जो मर्जी आए तुम इसके साथ वो कर सकती हो, क्योंकि मेरा पेट तो भर चुका है। तभी डीमन क्वीन कहती है कि मैं इसे तो पूरा का पूरा अभी निगलने वाली हूँ। ये सुन करके गोंजी वहाँ पे और भी ज़्यादा रोने लगती है और वुकोंग का नाम बुलाने लगती है। और तभी डीमन लॉर्ड कहता है ज़रा और तेज बुलाओ, तुम्हारा गॉड तुम्हें सुन नहीं रहा होगा। तभी गोंजी की बात सुन करके डीमन लॉर्ड के पेट में अजीब सा दर्द होने लगता है। वो अपना मुंह पकड़ के छटपटाने लगता है। उसे ऐसा छटपटाता हुआ देख करके उसके सारे के सारे साथी एकदम डर से जाते हैं। और तभी वहाँ पे गोंजी और तेज चिल्लाती है वुकोंग तुम उससे जीत सकते हो। और तभी वुकोंग उसके पेट में दे दनादन तो और मुक्कों की बरसात कर देता है। और तभी अंदर से वुकोंग कहता है कि मुझे बचा पाना इतना भी आसान नहीं है। ये सुन करके डीमन लॉर्ड तुरंत अपने पेट पे कई सारे स्पिरिचुअल अटैक करने लगता है। वो सोचता है कि शायद मैं अपने पेट पे अटैक करूं तो वो मारा जाए। अगर वुकोंग उसके पेट से चढ़ते हुए उसके सीने तक आ जाता है और देखते ही देखते वो डीमन लॉर्ड के मुंह तक पहुंच जाता है और अपने दोनों हाथ से डीमन लॉर्ड के मुंह को खोल देता है और खोल करके फाड़ के बाहर आ जाता है। उसे ऐसा बाहर आता हुआ देख करके सब एकदम हैरान हो जाते हैं और डीमन लॉर्ड के तो वहाँ चिथड़े उड़ चुके होते हैं। तभी वुकोंग बाहर आके कहता है कि मुझे बचा पाना तुम्हारे जैसे दो कौड़ी के डीमन की बस की बात नहीं है। उसे ऐसा बाहर आता हुआ देख करके डीमन लॉर्ड के साथियों की तो हालत ख़राब हो चुकी होती है और उधर डीमन लॉर्ड चिथड़ा होकर के ज़मीन पे गिरा होता है। तभी गौंसी कहती है कि मुझे पता था कि मेरे गॉड को कोई भी मार नहीं सकता है। तभी वुकोंग देखता है कि किसी को डीमन क्वीन ने पकड़ के रखा हुआ है। ये देख करके वुकोंग दौड़ते हुए उसकी तरफ आता है और आसमान में कूद करके अपनी एनर्जी को रिलीज करता है, जिसकी वजह से वहाँ पे चारों तरफ रोशनी फैल जाती है और कोई देख नहीं पाता है। और वो तुरंत ह्यूमन फॉर्म में आकर के गोंजी को बचा लेता है। और तभी गोंजी उसे अपने पास पा करके काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है और कहती है कि मैं तो डर गई थी कि कहीं आपको कुछ हो ना जाए। तभी वुकोंग कहता है कि भला तुम्हारे गॉड को कोई कुछ कर सकता है। ये सुन करके गोंजी वहाँ पे खुश हो जाती है, मगर यहाँ पे गॉड के सपोर्टर खुश नहीं होते हैं। मगर तभी फॉक्स डीमन कहती है क्या हुआ अगर तुम डीमन लॉर्ड से बच गए हो मगर हमारे हाथों से तो नहीं बचोगे। तभी डीमन लॉर्ड पीछे से आता है अपने सारे चिथड़े हुए शरीर को सुई धागे से सिलते हुए और कहता है कि मैं इस बंदर को आज सच में जान से मारने वाला हूँ और इसे इतनी बुरी मौत दूंगा कि ये दोबारा जन्म लेने से डरेगा। ये कहते हुए वो वुकोंग की तरफ आगे बढ़ रहा होता है और साथ में अपने घाव को सिल रहा होता है और तभी एक जगह आकर के खड़ा हो जाता है और अपने मुंह से कई सारी स्पिरिचुअल एनर्जी खींचने लगता है और देखते देखते उसका पेट एकदम की तरह फूल जाता है और वो तुरंत वुकोंग के ऊपर डीमन एनर्जी बीम अटैक कर देता है, जिसको देख करके वुकोंग तुरंत गोंजी के सामने आकर के अपने फॉर्म में आ जाता है और उस लेजर बीम अटैक से गोंजी को बचाने लगता है। और जब डीमन लॉर्ड के सपोर्टर ये देखते हैं कि डीमन लॉर्ड की एनर्जी बीम अटैक यहाँ वुकोंग को ज़्यादा हार्म नहीं कर पा रही होती है तो वो लोग कहते हैं यहाँ पे कुछ भी हो जाए हम भी यहाँ पे अपने लॉर्ड का साथ देंगे। ये कहते हुए सबसे पहले फॉक्स डीमन कहती है कि आज मैं अपनी एनर्जी ऐड करके अपने मास्टर की मदद करूंगी और वो तुरंत स्काई में चली जाती है और अपनी नाइन टेल्स को निकाल करके nine death demon killing Q I cannon release करती है और अपने कैनन अटैक से काफी बड़ी लेजर बीम अटैक करती है। और इधर स्केलेटन किंग अपनी बोन डीमन स्वॉर्ड अटैक करता है। उन सबको ऐसा करते हुए देख करके ये छोटी सी बच्ची डीमन क्वीन अपने छोटे छोटे हाथों से एनर्जी अटैक करने लगती है, जैसे कि कोई बच्चा बड़ों की फाइट में हाथ पैर चला रहा हो। ये देख करके तो काफी हंसी आ रही होती है। बट यहाँ पे वुकोंग कहता है कि मैं यहाँ पे गोंजी को कुछ भी नहीं होने दे सकता हूँ, क्योंकि मैंने उससे वादा किया था कि मैं उसकी सुरक्षा करूँगा, चाहे वो दिन हो या रात हो। मैं उसका गॉड हूँ और वो मुझ पर भरोसा करती है, भले ही तुम सब के सब मिल जाओ तभी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हो। तो वुकोंग आगे बढ़ने लगता है और तुरंत अपनी सुप्रीम हेल्थ पावर को रिलीज करता है और देखते ही देखते वो इतना खतरनाक एनर्जी बीम अटैक करता है जिसकी वजह से डीमन लॉर्ड और उसकी पूरी की पूरी टीम वहां पे चारों खाने चित हो जाती है। और वुकोंग का अटैक इतना खतरनाक होता है कि पूरा का पूरा फैली हिल जाती है और वहां पे एक रेड कलर की पूरी रोशनी आसमान में फैल जाती है और तभी सब के सब वहां बेहोश होते हैं और गोंजी वहाँ बहुत ही मुश्किल से उठती है। वो देखती है कि भी डार्क अलायंस के मेंबर थे वो ज़मीन पे पड़े होते हैं और उन लोग के सामने वुकोंग खड़ा होता है, सीधा उस डार्क लॉर्ड की ओर बढ़ रहा होता है और कहता है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम मुझसे दूर रहो, मगर तुमने मेरी बात नहीं सुनी और मैं तुम्हें बता दूं कि मैं इस पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मॉन्स्टर हूँ। ये कह करके वो तुरंत डीमन लॉर्ड को मारने जा रहा होता है। तभी डीमन लॉर्ड अपने पास से वही छोटी छोटी गुड़िया निकालता है जिसके अंदर गोंजी के ट्राइपोलो की आत्मा होती है और वो कहता है कि अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं इनकी पूरी आत्मा को यहाँ रिलीज़ कर दूंगा और वो ऐसा ही करता है और वुकोंग उसे यहाँ पे छोड़ देता है। कहते हैं ना कि वुकोंग बहुत ही ज़्यादा सीधा बंदा था और गोंजी अपने ट्राइपोलो की आत्माओं को फ्री देख करके काफ़ी ज़्यादा खुश होती है, मगर ये लॉर्ड की एक चाल होती है कि वो वुकोंग को कुछ देर के लिए फंसा सके और वो अपने इविल प्लान को आगे बढ़ा सके। और देखते ही देखते यहाँ पे डीमन लॉर्ड तुरंत वुकोंग को पटाने लगता है और अपने पास से कुछ बीट्स निकाल करके वुकोंग के चारों तरफ फेंक देता है और ये बीट्स सोल कैप्चरिंग बीट्स होती हैं, जिसकी वजह से वुकोंग एक इल्यूजन में फंसने लगता है। और देखते देखते वो सारी की सारी बीट्स स्केलेटन में बदल जाती हैं और वुकोंग की सोल को यहाँ हार्म करने लगती हैं और उसके ऊपर डार्क ऑरा रिलीज करने लगती हैं और उसके माइंड के ऊपर हावी होने लगती हैं। वुकोंग कोशिश करता है कि उसके ऊपर डार्क ऑरा हावी ना हो, मगर डार्क लॉर्ड अपनी पावर को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। गोंजी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और वुकोंग को वो चिल्ला रही होती है, मगर देखते ही देखते डार्क लॉर्ड अपनी पावर को इतनी ज़्यादा बढ़ा देता है जिसकी वजह से वुकोंग की सोल पूरी तरीके से पोजेस हो जाती है और वो पूरी तरीके से ईवल में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। डार्क लॉर्ड उसको ऐसा देख करके एकदम खुश हो जाता है और तभी अपने मुंह से कुछ निकालता है और ज़मीन पे फेंक देता है। वो जैसे ज़मीन पे गिरती है वो खून में ट्रांसफॉर्म हो जाती है और देखते ही देखते उस सीड्स में से कई सारे कीड़े निकलते हैं और वुकोंग को चारों तरफ से पकड़ के ब्लड को चूसने लगते हैं। उसको ऐसा करता हुआ देख करके डार्क लॉर्ड कहता है कि वुकोंग तुम इस कीड़े को एक बार चख के देखो, और वो अपनी इविल पावर को और भी ज़्यादा बढ़ाने लगता है जिसकी वजह से वो उसके माइंड को कंट्रोल कर सके। और इस चीज़ को देख करके गोंजी अभी भी वुकोंग को चिल्ला रही होती है, वुकोंग प्लीज़ होश में आओ। वुकोंग होश में आने की कोशिश तो करता है, मगर तभी डीमन लॉर्ड अपनी स्पेल को और भी तेज़ी से पढ़ने लगता है और अपनी पावर को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से उसकी पूरी सोल पोजेस हो जाती है और वुकोंग पूरी तरीके से डीमन में बदल जाता है, जो कि वेजिटेरियन था। अब वो इन सारे के सारे कीड़ों को खाने लगता है और देखते देखते वो उसकी पूरी की पूरी सोल यहाँ पे डीमन में कन्वर्ट हो जाती है और उसे ऐसा देख करके डीमन लॉर्ड एकदम खुश हो जाता है और वो कहता है कि इस कीड़े से ज़्यादा टेस्टी अगर तुम्हें कुछ खाना है तो तुम्हें ह्यूमन सिटी में जा कर के ह्यूमंस के मीट्स खाने चाहिए, उसका स्वाद इन कीड़ों से ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। ये सुन करके वुकोंग तुरंत वहाँ चला जाता है और पीछे पीछे गोंजी आ करके उसे रोकने की कोशिश कर रही होती है, मगर वो इतना पोजेस हो चुका होता है कि वो उसकी बात नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है। और तभी हमें विलेज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे मेला लगा होता है और वहीं एक पेड़ के नीचे दो प्रेमी बात कर रहे होते हैं। लड़की कहती है पोनी तुम मुझे छोड़ोगे नहीं ना? तभी पोनी कहता है कि भला मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूँ, तुम तो मेरी जान हो। और ये लोग प्यार भरी बात कर रहे होते हैं। तभी पोनी की वहाँ पे दूसरी गर्लफ्रेंड आ जाती है और वो मोटी पोनी को उठा करके ज़मीन पे पटक देती है और कहती है कि जब तुम इसको नहीं छोड़ोगे तो तुमने मुझसे क्यों वादा किया था कि तुम मुझे नहीं छोड़ोगे, ये तुम हम दोनों के साथ चीट कर रहे थे। तभी पोनी कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तुम दोनों को ही बराबर प्यार करता हूँ, मैं तो एक छोटा सा आशिक हूँ और अपनी मोहब्बत को चारों तरफ बांटता हूँ। और तभी वुकोंग सिटी के करीब आ जाता है जिसकी वजह से सिटी पूरी तरीके से हिलने लगती है। ऐसा देख करके पोनी कहता है कि तुम लोग परेशान ना हो, तुम लोगों को मैं बचाऊंगा। मगर तभी वुकोंग उस सिटी में एंटर कर चुका होता है और पोनी जैसे ही उसको देखता है वो तो उन लड़कियों को छोड़ करके सबसे पहले ही भागता है और कहता है कि भला मैं तुम लोग को क्यों बचाऊंगा, मेरा इंतज़ार और भी ज़्यादा खूबसूरत लड़कियां कर रही हैं और मुझे उन्हें देखना है। मगर उसकी गर्लफ्रेंड बहुत चिल्लाती है मगर वो उसकी बात नहीं सुनता और वुकोंग उसकी गर्लफ्रेंड को खा जाता है और पोनी भाग ही रहा होता है और तभी वुकोंग की नज़र उस पर पड़ जाती है और पोनी को अपने हाथ से पकड़ के उठा लेता है और उसे खाने जा रहा होता है। तभी पोनी कहता है कि मुझे मत खा दरिंदे, वरना मैं अगले जन्म में सच में तेरा दुश्मन बनूंगा, मैं तुझे खाऊंगा। मगर वुकोंग उसे खा जाता है। यहाँ पे वुकोंग पूरी तरीके से डार्क सोल से पोजेस हो चुका होता है, जिसे उसे कुछ समझ में नहीं आता है कि वो यहाँ पे क्या कर रहा है। वो पूरा मॉन्स्टर बन चुका होता है और यहीं पे हमारा ये Episode ख़त्म हो जाता है।